जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज लेकर आए हैं हम एक अनोखी और विशेष बत्ती जो है, देखिए तुलसा जी की लकड़ी से बनाई हुई। जब भी आपकी कहीं तुलसा जी सूख जाए तो उसे फेंके नहीं, उसका चंदन बनाइए और इस तरीके से दीपदान के लिए आप एक बत्ती बना सकते हैं सुंदर सी। और इस एकादशी बृहस्पतिवार है तो ये खास महा उपाय है। माँ लक्ष्मी बहुत आसानी से प्रसन्न हो जाएंगी, क्योंकि जब विष्णु भगवान प्रिय हमारे प्रसन्न होंगे तो माता अवश्य हमारे यहाँ पधारेंगी। तो चलिए, ये तो हो गई एक छोटी सी बात जो बहुत जानकारी वाली है। अब यहाँ पर हम इस लकड़ी को छोटे छोटे टुकड़ों में हमने पांच करके ले लिया है, पाँच सात जितना आपका मन हो उतना ले लीजिए। कच्चा सूत आसानी से मिल जाता है। मैं आपको दो तरह से बनानी बताऊंगी। आप इस तरीके से कच्चू सूत से लपेट दीजिए और अगर आप चाहते हैं तो आप मोली यानी कि जो कलावा होता है उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इस तरीके से देखिए बातें कर रहे हैं और हमारी ये बत्ती बनके हो गई तैयार है ना। बहुत ही आसान और जल्दी से बनने वाली और भी बहुत सी बत्तियां हैं जो मैंने अपने चैनल पर दी हुई है। प्लेलिस्ट अवश्य चेक कीजिएगा। कार्तिक मास के लिए स्पेशली मैंने बहुत सुंदर सुंदर बत्तियां बना के डाली हैं। अब यहाँ अगर आपके पास सूत नहीं है तो रुई तो सबके घर होती है, आप रुई का भी उपयोग कर सकते हैं। बस रुई को कैसे काटते हैं ऐसी वीडियोस मैंने अपने चैनल पर पहले भी दी हुई हैं। कई प्रकार की काट के और बिना काटे भी हमने बत्ती बनानी सिखाई हुई हैं, तो आप प्लेलिस्ट ज़रूर देखिए। अब यहाँ पर बस रुई को इस तरीके से जैसे भी आपसे हो सके रुई को हमें सिर्फ इसे कवर करना है। इस तरीके से कवर कर लीजिए और लीजिए ये भी बन के हो गई बहुत ही आसानी से तैयार। इसको आप अच्छे तरीके से पैक कीजिए ताकि आपकी जो बत्ती है बढ़िया से जल पाए। मैं आपको दिखाऊंगी ये बत्ती हमारी पूरी शुरू से लेके सिरे से लेके एंड तक बिल्कुल ख़त्म हुई है। तो घी या फिर तिल के तेल का आप इसमें प्रयोग कर सकते हैं। कार्तिक में बृहस्पतिवार के दिन लगाएं या फिर आप एकादशी में प्रत्येक एकादशी पर इस तरीके से ये महा उपाय करें, बहुत ही अच्छा है भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए। इस तरीके से एक दिया हमारा तिल के तेल का हो गया और एक घी का, और दोनों ही बहुत अच्छे हैं। जो आप प्रयोग करते हैं आप उसका दिया ले सकते हैं। तो ठीक है, अब यहाँ पर जोत को प्रज्वलित कर लेते हैं। दोनों ही जोत बहुत ही अच्छी से जगमगाएंगी और पूरी एंड तक जलेंगी। और भी अच्छी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल पर आएँ, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी दिया बत्ती की जो वीडियो की प्लेलिस्ट है उसे अवश्य चेक करें। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक किए बगैर ना जाएं और शेयर भी अवश्य करें। तो देख।